हेलो एवरीवन, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel best notes tutorial पर। आज की वीडियो में हम 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को डिस्कस करने वाले हैं जो कि उत्तराखंड सांस्कृतिक तत्व से रिलेटेड हैं। ये एमसीक्यू आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आप सभी लोग वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बिना देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं मनवर सिंह पुनः आप लोगों के बीच और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel best note tutorial पर। चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, निम्न में से हरेला क्या है? त्यौहार है, सब्जी है, फल है और स्थान है। उत्तराखंड में एक त्यौहार मनाया जाता है हरेला। हालांकि अनेकों प्रकार के त्यौहार अपने उत्तराखंड में मनाए जाते हैं, उनमें से एक है हरेला। तो हरेला एक त्यौहार है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब होगा। हरेला क्या है? हरेला त्यौहार है। उत्तराखंड राज्य का एक प्रमुख त्यौहार है हरेला, जो कि श्रावण मास के प्रथम दिन मनाया जाता है। अगला एमसीक्यू है, नंदा राजा तीर्थ यात्रा में कांसवा से होमकुंड की दूरी कितनी है? आपने जब सुना होगा कि नंदा राजा तीर्थ यात्रा शुरू होती है तो कांसवा से होमकुंड की दूरी कितनी है? ऑप्शन दिए हैं 220 किलोमीटर, 280 किलोमीटर, 180 किलोमीटर और 250 किलोमीटर। सही जवाब है आपको ऑप्शन बी 280 किलोमीटर। कांसवा से होमकुंड की दूरी है 280 किलोमीटर। अगला एमसीक्यू है, बग्वाल मेला निम्न में से किस स्थान पर लगता है? बागेश्वर, देवीधुरा, चंपावत और लोहाघाट। तो आपका इसमें जो सही जवाब है वो चंपावत है। चंपावत जिले में बग्वाल मेला लगता है, जो कि देवीधुरा एक स्थान पे लगता है। अगला एमसीक्यू है, झाल, बिणाई और दमामा क्या हैं? अरुणाचल की नदियाँ, लद्दाख की पहाड़ी चोटियाँ, गढ़वाल के मंदिर और कुमाऊं के वाद्य यंत्र। तो इसमें जो आपका सही जवाब है वो है कुमाऊं के वाद्य यंत्र। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। झाल, बिणाई और दमामा ये वाद्य यंत्र हैं। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड का प्रसिद्ध लोकगीत बेड़ूपाको बारामासा की धुन किसने बनाई थी? स्वर्गीय महादेवी वर्मा ने, स्वर्गीय सुमित्रानंदन पंत ने, स्वर्गीय बजेंद्र लाल लाला शाह ने और स्वर्गीय रविंद्रनाथ टैगोर ने। सही जवाब है वो है स्वर्गीय बजेंद्र लाला शाह ने। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा। ये गीत तो आपने सुना होगा, बेड़पाको बारामासा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में मनाया जाने वाला पर्व बग्वाल या बगवाई है। होली का, दीपावली का, संक्रांति का और दशहरा का। सही जवाब है आपका इसमें दीपावली का। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड की महिलाएं एक आभूषण पहनती हैं जिसे तिलहरी कहते हैं, वह पहनती हैं। यानी उत्तराखंड की जो महिलाएं हैं वो एक आभूषण पहनती हैं जिसका नाम है तिलहरी। तो प्रश्न ये पूछ रहा है कि वह कौन से अंग पे उस तिलहरी को पहनती है? तो नाक में, पाँव में, गले में और हाथों में। तो सही जवाब है गले में, ऑप्शन नंबर सी। तिलहरी कहाँ पे पहनते हैं? वो पहनते हैं गले में। अगला एमसीक्यू है, कवि चित्रकार मौलाराम चित्रकला की किस शैली के लिए प्रसिद्ध हैं? बसोली, गढ़वाल, गुलेर और कांगड़ा। तो गढ़वाल आपका इसमें सही जवाब है। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल क्षेत्र के लोक नृत्यों में कौन सा उस समय किया जाता है जब विवाहित लड़की प्रथम बार मायके आती है? थड़िया, झुमेलो, जागर और चौफला। तो सही जवाब है आपका थड़िया, ऑप्शन नंबर ए। गढ़वाल क्षेत्र में बसंत पंचमी से विखोत यानी विषुवत संक्रांति तक विवाहित लड़कियां द्वारा या घर के थाड़ यानी थाड़ बोले तो आंगन चौक में थड़िया गीत गाए जाते हैं और नृत्य किए जाते हैं। यह नृत्य प्राय उन विवाहित लड़कियों द्वारा किया जाता है जो पहली बार मायके आते हैं। अगला एमसीक्यू है, भांटा सांटा किस प्रकार का गीत है? देशभक्ति पूर्ण गीत, धार्मिक गीत, मनोरंजनात्मक गीत और इनमें से कोई नहीं। सो सही जवाब है मनोरंजनात्मक गीत, ऑप्शन नंबर सी। भांटा सांटा मनोरंजनात्मक प्रकार का गीत है और लोरी, हास्य, व्यंग आदि इसी प्रकार के गीत हैं। अगला एमसीक्यू है, नंदा राजात यात्रा आयोजित की जाती है। तो जो नंदा राजात यात्रा होती है यानी कितने वर्ष पर होती है? छः वर्ष, दस वर्ष, बारह वर्ष और पाँच वर्ष। तो सही जवाब है बारह वर्ष। बारह वर्ष के पश्चात नंदा राजात यात्रा का आयोजन किया जाता है। ओके, प्रत्येक बारहवें वर्ष। अगला एमसीक्यू है, प्रसिद्ध गौचर मेला कब प्रारंभ हुआ था? 1932, 1930, 1943, 1951। तो सही जवाब है 1943 आपके इसमें सही आंसर होगा। प्रसिद्ध गौचर मेला 1943 से शुरू हुआ था। इसके बारे में थोड़े से फैक्ट हैं कि चमोली जिले के ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक केंद्र गौचर में लगने वाला यह औद्योगिक एवं विकास मेला सन 1943 में गढ़वाल के तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर बर्नेडी ने शुरू किया था। 1943 में जो वहाँ के तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर थे बर्नेडी, उन्होंने ही इस मेले को शुरू किया था और उस समय इस मेले का उद्देश्य था कि सीमांत क्षेत्रवासियों को क्रय विक्रय का एक मंच उपलब्ध कराया जाना था। अगला एमसीक्यू है, राज्य में लोक कला संस्थान कहाँ स्थापित की गई थी? हरिद्वार में, देहरादून में, पिथौरागढ़ में और अल्मोड़ा में। तो आपका इसमें जो सही जवाब है वो है अल्मोड़ा में, ऑप्शन नंबर डी। अल्मोड़ा में क्या किया गया था? लोक कला संस्थान स्थापित की गई थी। एमसीक्यू है आपके लिए, निम्न में से किस चित्रकार का गढ़वाल शैली से संबंध नहीं है? हीरालाल, मंगतराम, ज्वालाराम और मंगलराम। तो सही जवाब होगा आपका मंगलराम, ऑप्शन नंबर डी। इनका गढ़वाल शैली से संबंध नहीं है। अगला है, राज्य के निम्न मेलों में से कौन सा मेला काली और गौरी नदियों के संगम पर लगता है? जौलजीबी मेला, उत्तरायणी मेला और गिंडी मेला और बगवाल मेला। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर जौलजीबी मेला, ऑप्शन नंबर ए। काली और गौरी नदियों के संगम पर लगता है एक मेला जिसका नाम है जौलजीबी मेला। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाली चित्रकला के लिए प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे? मुकुंदी लाल, महीधर डंगवाल, मौलाराम और किशोरी लाल। तो सही जवाब होगा आपका मौलाराम, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। अगला है, निम्न में से चौफुला क्या है? नृत्य है, एक जिला है, एक बुग्याल है और एक वाद्य यंत्र है। तो चौफुला एक एक नृत्य है, ऑप्शन नंबर ए। अगला एमसीक्यू है, जगवाल फिल्म किस भाषा में बनी थी? कुमाऊनी, जौनसारी, गढ़वाली और हिंदी। तो जगवाल फिल्म जो बनी थी वो गढ़वाली भाषा में बनी थी। ओके, अगला एमसीक्यू है, मेघा आ किस भाषा की फिल्म है? हरियाणवी, कुमाऊनी, बंगाली और गढ़वाली। तो कुमाऊनी आपका सही जवाब आ जाएगा मेघा आ। अगला अगला एमसीक्यू है, निम्न मेलों में और उनके जिलों में कौन से मेले नहीं है? विश्व मेला उत्तरकाशी, बैकुंठ चतुर्दशी मेला पौड़ी गढ़वाल, झंडा मेला देहरादून और थल मेला अल्मोड़ा। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है थल मेला Almora. Okay, option number D, Thal Mela Almora में नहीं मनाया जाता है। तो थल मेला जो मनाया जाता है वो पिथौरागढ़ में ही मनाया जाता है। Okay, thank you everyone. तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का यहाँ तक जुड़ने के लिए। I hope कि आप सभी ने वीडियोस पूरी देखी होगी। तो हम मिलते हैं अगले क्लास में, अगले सीरीज़ में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care. Thank you for watching, stay connected, stay blessed.